ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव। चलिए दोस्तों, आज हम जानते हैं pandit_pradeep_ji_mishra के कर्ज मुक्ति के उपाय। तो pandit_pradeep_ji_mishra द्वारा कर्ज मुक्ति के कई सारे उपाय बताए गए हैं, चलिए उनको जानने का प्रयास करते हैं। पहला उपाय यह है कि एक नारियल पर चंदन के तेल तथा सिंदूर से उस नारियल पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाए तथा उस पर मीठा भोग लगाकर मंगलवार के मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में उनके चरणों में चढ़ाए। ऐसा आपको पांच मंगलवार लगातार करना है तथा उसके बाद आपको दो तीन मंगलवार से ही सकारात्मक परिणाम वह आपको ऊर्जा देखने को मिलेगी। दूसरा उपाय यह है कि शनिवार के दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान करके जितनी आपकी लंबाई है उतनी लंबाई का काला धागा लेकर एक नारियल पर लपेटे। उस नारियल को आप बहती हुई नदी में शनिवार के दिन बाद आपको बहते हुए ये कहना है कि मेरे सारे कर्ज मुक्त हो जाए और सारे कर्ज चुक जाए, ऐसा कहते हुए नारियल को बहा दे। इस उपाय से भी कर्ज मुक्ति होगी। सबसे महत्वपूर्ण और तीसरा उपाय यह है कि एक वट वृक्ष के नीचे एक लोटा जल तथा उस थोड़े से पिसे हुए चावल और हल्दी मिलाकर सोमवार के दिन वेंकटेश्वर महादेव का स्मरण करें। वेंकटेश्वर महादेव का स्मरण आपको दो तीन सोमवार तक करना है। इसके पश्चात आपको उस वट वृक्ष की जड़ को अपने हाथ में या अपने पास दो से तीन महीने तक रखना है। इस उपाय से धन संबंधी परेशानी, कर्ज से मुक्ति और मानसिक परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। चौथा उपाय, मंगलवार तथा शनिवार के दिन तेल तथा पीले सिंदूर का तिलक लगाकर हनुमान जी को हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। यह उपाय करने से कर्ज संबंधी परेशानियां दूर होगी तथा मन मन भी शांत रहेगा।